नमस्ते, जय जगन्नाथ, हाय, हेलो, और आप सब लोग कैसे हैं? मैं तो बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए मैं और एक नई रेसिपी लेके आ गई हूँ। तो रेसिपी का नाम है Barbati ki Sabji। तो मैंने ये Barbati की बनाई हूँ। तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत बहुत सिंपल तरीके से मैं बनाई हूँ। तो ये स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो चलिए मैंने Barbati को थोड़ा सा लंबे लंबे आकार में ऐसे देखिए मैंने काट रही हूँ अभी। तो मैं लंबे लंबे आकार के काट रही हूँ Barbati। Barbati मैंने काट लिया है सारे Barbati को और मैं ये Barbati आधा पाव ली हूँ। और शिमला मिर्च मैंने एक शिमला मिर्च लिया है, उसको लंबे लंबे आकार में और बीच में से दो दो हिस्से कर ली हूँ, लंबे लंबे आकार में, पतले पतले आकार में दो हिस्से करके एक शिमला मिर्च काटी हूँ। और मैंने कढ़ाई बिठा दिया और तेल भी गर्म होने दिया। तो तेल मेरा गर्म हो गया तो मैं आधा चम्मच जीरा डाल दी हूँ। और जीरा मेरा चटकने लगा तो मैं दो मीडियम साइज़ प्याज को बारीक बारीक लंबे लंबे आकार में काटी हूँ, तो उसको भी मैंने डाल दिया है। और प्याज को मैं ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी, हल्का हल्का नरम होने तक फ्राई करूँगी। तो चलिए मैं प्याज को अच्छे से नरम होने तक फ्राई कर लेती हूँ तेल के साथ। तो चलिए फ्राई कर लेते हैं। तो मैं तो ये हमेशा मैं Barbati ki Sabji ऐसे ही बनाती हूँ, सूखा वाला है तो मैं सिंपल तरीके से बनाती हूँ। और मैं हर हर रेसिपी में मैं बोलती हूँ कि मैं सिंपल तरीके से बनाती हूँ। तो जो कोई भी मेरा रेसिपी देख रहे हैं उनको मालूम होगा, पहले से ही उनको मालूम होगा कि मैं सिंपल तरीके से ही बना रही हूँ। तो चलिए मैं Barbati और शिमला मिर्च को अच्छे से धो के अच्छे से साफ़ कर ली हूँ दो तीन बार। और मेरा प्याज भी थोड़ा सा नरम हो गया था तो मैं Barbati और शिमला मिर्च डाल दी हूँ और प्याज के साथ अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ। और मिक्स करने के बाद मैं कलर के हिसाब से हल्दी पाउडर डाल दूँगी। तो हल्दी पाउडर मैं आधा चम्मच के आसपास डाल रही हूँ। तो ये मेरा घर का हल्दी पाउडर है, इसलिए ज़्यादा कलर नहीं होता है। और मैंने नमक स्वाद अनुसार आधा चम्मच डाल दिया है। और आधा चम्मच डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसको ढक के दो मिनट के लिए ढक के पकाऊँगी। तो देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अभी ढक्कन लगा देती हूँ दो मिनट के लिए। तो दो मिनट के बाद मैं देखती हूँ मेरा कितना पका है। तो चलिए दो मिनट हो गया है। तो अभी मैं इसका ढक्कन निकाल दी हूँ। और ढक्कन निकालने के बाद देखिए कितना मतलब यमी जैसे लग रहा है, मतलब जैसे लग रहा है कि अभी खा लें रोटी के साथ। तो बहुत ही थोड़ा सा कच्चा है। तो अभी टमाटर बीच में डाल दी हूँ। तो टमाटर एक मीडियम साइज़ टमाटर को मैंने लंबे लंबे आकार में काट दिया है। और टमाटर डालने से Barbati की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत बहुत टेस्टी लगता है रोटी के साथ। एक बार आप ऐसे ही बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए मैंने ढक्कन ढक दिया है और दो मिनट के लिए, और दो मिनट के बाद मेरा पूरा पक जाएगा Barbati की सब्ज़ी। तो देखिए मैंने टमाटर भी थोड़ा हल्का हल्का मेरा नरम होने लगा है और और दो मिनट के लिए मैंने ढक दिया है। तो टोटल मेरा छः मिनट लगा है पकने के लिए। तो देखिए टमाटर और Barbati की सब्ज़ी पूरा अच्छे से मेरा पक गया है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है मतलब ऐसे सूखा सब्ज़ी बनाने में, Barbati की सब्ज़ी सूखा बनाने में टाइम ज़्यादा नहीं लगता है, पाँच से दस मिनट लगता है। देखिए मेरा सब्ज़ी पूरा रेडी हो गया है। तो चलिए अब
लिए मैंने गैस बंद कर दिया है और मेरा सब्ज़ी भी रेडी हो गया है। तो मैं यहीं पर मेरा वीडियो रखती हूँ। बाय।